नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। एक दशमलव आठ एक करोड़ बच्चों का परिषदीय स्कूलों में कराया गया दाखिला। जैसा कि आप लोगों को पता है कि कुछ दिनों पहले माननीय शिक्षा मंत्री संदीप सिंह द्वारा सदन में एक लिखित में जवाब दिया गया था। एक किसी दूसरी विपक्षी पार्टी के माननीय सदस्य ने एक प्रश्न पूछा था कि हमारे परिषदीय विद्यालयों में शिक्षक एवं छात्रों की क्या संख्या है, उसके अनुपात के हिसाब से कितनी वैकेंट पोजीशन है, इस पर एक प्रश्न पूछा गया था जिसका जवाब आप सबने देखा था। उस जवाब को देखने के बाद सभी में हताशा थी क्योंकि वहाँ पर शिक्षक और छात्र अनुपात बिल्कुल बराबर बैठ रहा था और नई shikshakbharti की कोई आस नहीं थी। लेकिन आज पेपर में एक कटिंग है जिसमें साफ दिया गया है कि अभी तक एक दशमलव आठ एक करोड़ बच्चों का परिषदीय स्कूलों में दाखिला हो चुका है। तो जब उत्तर दिया गया था उस प्रश्न का, तब जो आंकड़ा दिया गया था वो करीब एक करोड़ एक करोड़ अट्ठाईस लाख, मतलब एक दशमलव दो आठ लाख बच्चों का छात्रों का नामांकन दिखाया गया था। और आप देख सकते हैं सीधे सीधे साठ लाख देख सकते हैं आप कि एक दशमलव दो आठ लाख से एक दशमलव आठ एक सीधे सीधे करीब करीब साठ लाख का नामांकन हो चुका है। मतलब जो शिक्षक छात्र अनुपात है वो फिर से बिगड़ जाएगा। पढ़ते हैं खबर, फिर इस पर अच्छे से बात जरूर करेंगे। तो प्रदेश के प्राथमिक व उच्च प्राथमिक स्कूलों में अब तक कुल एक दशमलव आठ एक करोड़ विद्यार्थियों का दाखिला कराया जा चुका है। योगी सरकार ने दो करोड़ बच्चों का नामांकन का लक्ष्य रखा था, जो अब पूरा होने के करीब है। ईंट भट्टों व अन्य उद्योगों में काम कर रहे बाल श्रमिकों का भी नामांकन कराया गया है ताकि उनका भविष्य संवारा जा सके। वर्ष दो हज़ार सत्रह सोलह सत्रह में इन परिषदीय स्कूलों में करीब एक दशमलव पाँच दो करोड़ विद्यार्थी पढ़ाई कर रहे थे, मगर बीते पाँच सालों में यह संख्या काफ़ी बढ़ी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में इन स्कूलों में विद्यार्थियों की कुल संख्या बढ़ाकर दो करोड़ किए जाने का लक्ष्य रखा है। बीते चार अप्रैल दो हज़ार बाईस को खुद मुख्यमंत्री ने श्रावस्ती जिले से स्कूल चलो अभियान की शुरुआत भी की थी। सभी स्कूलों के शिक्षकों को निर्देश दिए गए हैं कि वह अपने आसपास के क्षेत्र में ऐसे बच्चों जो स्कूल नहीं जा रहे हैं उनके अभिभावकों से संपर्क कर उनका दाखिला कराएं। इस कार्य में जनप्रतिनिधियों का भी मदद लिया जाए। तो आप देख सकते हैं जो बात कही गई थी कि जो शिक्षक छात्र अनुपात पर वो यहाँ पर क्लियर हो चुका है। लक्ष्य दो करोड़ का रखा गया है, ये मैं आपको पिछले वीडियो से बता चुका हूँ। अब दो करोड़ पाने का मतलब अभी करीब करीब बीस लाख बच्चे और एडमिशन कराए जाएंगे, क्योंकि अगर हम विभागीय बात करें तो अभी भी बहुत से ऐसे विद्यालय हैं जिनका जो टारगेट है वो कंप्लीट नहीं हो पाया है। उनको टारगेट कंप्लीट करना है और उनको बच्चों का एडमिशन करवाना है। तो जो ये दो करोड़ का लक्ष्य है ये हर हाल में पूर्ण हो जाएगा, जिसके बाद छात्रों की संख्या शिक्षकों के अनुपात के हिसाब से ज़्यादा हो जाएगी और जो shikshakbharti की मांग कर रहे हैं जो हताश बैठे थे उनके लिए खुशखबरी होगी कि ये अनुपात बिगड़ेगा। हालांकि आप लोग को मैं साफ बता दूं, अगर आप बेसिक शिक्षा परिषद की नियमावली को जानते हो तो सितंबर माह तक ये परिषदीय विद्यालयों में एडमिशन होते हैं बच्चों के, तो सितंबर के बाद ही डाटा कंप्लीट होगा। तो अभी मैंने आपसे पहले भी कहा था कि आपको करीब छः महीने का इंतज़ार करना है, तो मान के चलिए कि छः महीने आपको भी बैठना ही है हर हाल में। उसके बाद जाके कहीं वैकेंसी पोजीशन कुछ क्लियर होगी और फिर आते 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 इस समय लगते लगते छः महीने से भी ऊपर लगने वाला है, क्योंकि चौबीस में चुनाव है और चौबीस के पहले ही कुछ होगा। अगर आप आज आस लगा के बैठे हैं, अगले दो चार महीने में आस लगा के बैठे हैं, तो उस, उस आस को बिल्कुल छोड़ दीजिएगा। लेकिन अगर आप ये सोचते हैं कि भर्ती नहीं आएगी तो उस चीज़ को भी छोड़ दीजिएगा, क्योंकि भर्ती ज़रूर आएगी। छात्रों की संख्या बढ़ रही है तो शिक्षकों की ज़रूरत तो ज़रूर पड़ेगी। I hope आपको बात क्लियर हो गई होगी। लास्ट तक आपने वीडियो देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको बात समझ में आई तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्रिप्शन में जाके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको न्यूज़ सबसे पहले पहुँचे। Thank you and have a nice day.